नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. Bihar में कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए कल पुलिस मुख्यालय से कई अहम फैसले लिए गए। दरअसल कल डीजीपी sk सिंघल ने एक गहन समीक्षा बैठक बुलाई थी, जिसमें कई कड़े निर्देश दिए गए हैं। छोटे से बड़े अधिकारी सभी को जिम्मेदारी सौंपी गई है। खास करके जितने भी SP हैं उन सभी से कहा गया है कि वो अपने अपने इलाके की मॉनीटरिंग करें, इसकी एक रिपोर्ट तैयार करें कि एक महीने में कितने आपराधिक मामले दर्ज किए जाते हैं और कितने अपराधियों को गिरफ्तार किया जाता है। और इसके साथ ही अगर किसी अपराधी को गिरफ्तार नहीं किया गया तो इसका भी पूरा रिकॉर्ड वो बना करके रखें। इसके साथ साथ सभी लोकल थाने जो है वहाँ पर गश्ती टीम तैयार करने के लिए भी निर्देश दिया गया। और इसके साथ ही जो ज़िला प्रशासन है उसको महीने में दो बार औचक निरीक्षण करने का भी निर्देश दिया गया है, ताकि न्याय व्यवस्था जो है उसे अच्छी तरीके से पूरे राज्य में लागू किया जा सके। और कल पुलिस मुख्यालय से एकदम सख्त निर्देश sk सिंघल जो कि डीजीपी हैं उन्होंने दिए थे। Bihar की विधि व्यवस्था चाक चौबंद बनाए रखने के लिए सभी जिलों को गंभीर श्रेणी के अपराधों पर खास तौर से नकेल कसने के लिए कहा गया है। इन दस तरह के अपराधों की श्रेणी में हत्या, डकैती, लूट, रंगदारी, चेन या मोबाइल छीनने, महिलाओं और एससी एसटी के खिलाफ अपराध समेत अन्य भी शामिल हैं। इन अपराधों की रोजाना मॉनीटरिंग पुलिस मुख्यालय के स्तर से अब की जाएगी। वहीं सभी SP को पुलिस मुख्यालय के स्तर से खास तौर से आदेश दिया गया है कि वो रोजाना इस बात की मॉनीटरिंग कर रिपोर्ट रखेंगे कि कितने अपराधी गिरफ्तार किए जा रहे हैं और कितने के खिलाफ रोजाना वारंट जारी किया जा रहा है। अगर किसी अपराधी की गिरफ्तारी नहीं हुई तो क्यों नहीं हुई, इसका कारण भी संबंधित थानों से जाना जाएगा। समीक्षा में ये भी देखा जाएगा कि कितने वारंट एक महीने के अंदर और कितने एक से तीन महीने के अंदर और कितने तीन से ज़्यादा समय से लंबित हैं। इसी तरह से कुर्की जब्ती के मामले में रोज़ाना मॉनीटरिंग होगी। इस मामले को लेकर डीजीपी sk सिंघल ने पुलिस मुख्यालय और सभी जिलों के SP समेत अन्य अधिकारियों के साथ ऑनलाइन माध्यम से गहन समीक्षा बैठक की। इसके बाद गृह विभाग और पुलिस मुख्यालय के स्तर से संयुक्त आदेश सभी जिलों के लिए जारी किया गया। प्रत्येक दो सप्ताह में गंभीर मामलों की मॉनीटरिंग SP अपने स्तर से करेंगे। सभी जिलों को चुस्त पुलिसिंग को लेकर के जारी आदेश में कहा गया कि गंभीर मामलों का अनुसंधान तुरंत कराएं, आरोप पत्र निर्धारित समय में दाखिल किए जाए, साथ ही इनका ट्रायल भी त्वरित गति से कराया जाए। डीएम और SP की संयुक्त बैठक में फास्ट ट्रैक कोर्ट में मामलों के निष्पादन की गति और मौजूदा स्थिति की सही तरीके से समीक्षा की जाए। जिला विधिक अनुश्रवण समिति की बैठक में तुरंत निपटाए जाने वाले मामलों की समीक्षा करें। सभी थानों में वाहन और पैदल गश्ती दल की व्यवस्था हो, इसके लिए एक रोस्टर तैयार कर ड्यूटी लगाई जाए और गश्ती का रूट निर्धारित हो।
गश्ती के दौरान फरार चल रहे अपराधियों के बारे में रोजाना पूछताछ की जाएगी। बाजार में लोगों और व्यापारिक प्रतिष्ठानों से विधि व्यवस्था के बारे में जानकारी लेंगे। जिला प्रशासन पंद्रह दिन में एक बार औचक निरीक्षण करेगा। कुख्यात अपराधियों पर सीसीए लगाने के लिए प्रस्ताव तैयार किए जाएं। जेल में मुलाकातियों पर खास तौर से नजर रखी जाए। वरीय अधिकारी क्षेत्र भ्रमण और निरीक्षण करें। थाना का औचक निरीक्षण से लेकर के पूरे इलाके का भ्रमण किया जाए और लोगों से फीडबैक भी लिया जाए ताकि ये पता चल सके जो पुलिस प्रयास कर रही है, जो पुलिस कोशिशें कर रही है, उसका कितना असर ज़मीनी स्तर पर हो रहा है, क्या जनता अपने आप को महफूज महसूस कर रही है या नहीं। इसके लिए लगातार फीडबैक लेने का भी निर्देश दिया गया है और औचक निरीक्षण करने का भी निर्देश कल डीजीपी sk Singhal ने दिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए The India Top के साथ। धन्यवाद।